ममा वेट्स पापा एक बहुत ही इमोशनल फिल्म है पिच्चर की काहनी तो ज़्यादा मैं आपको बताऊंगा नहीं लेकिन पिच्चर के क्लाइमेक्स में मैं आता हूँ क्लाइमेक्स में मुझे एक लेटर लिखती है और मुझे इन्वाइट करती हैं कि वो मेरी फैन है वो मेरा शो देखती है तो बुलती रिक्वेस्ट करती है कि मेरे ममा पापा की वेडिंग है और क्रिशना आप आईए ज़रूर आना और मैं अचानक से जो है वो लेटर पढ़ता हूँ और मुन्नी को यहाँ पर सर्प्राइज देता हूँ तो सर्प्राइज जो मेरी एंट्री है फिल्म के अंदर वो एक गाने से है तो पहली बार मैंने लाइफ में उडिया गाना किया मुझे बड़ा मज़ा आ रहा है यहाँ पर सुबे से हम शूट कर रहे है और एक सीन भी शूट किया पूरी क्रू टीम बहुत अच्छी है अपू जो इसके डिरेक्टर ने बहुत बढ़िया काम कर रहे है जब मैं उनसे पहली बार मिला उन्होंने जब कहानी सुनाई ना उनका कन्विक्शन बढ़ा अच्छा लगा मुझे और मुझे पता था कि बढ़िया फिल्म बनाएंगे तो उरिसा में तीन चार बार आ चुका हूँ मुझे यहाँ पर बढ़ा अच्छा लगता है जगनाज जी की जो मूर्ती है वो मेरे मंदिर में रखी हुई है मैं रोज वहाँ पूल चड़ाता हूँ रोज उसकी पूजा करता हूँ तो एक छोटा सा कनेक्शन है शुरुवाद से अशोक नंदा जी एक डिरेक्टर है यहाँ पर जिनने उनना अनुपम खेर के साथ एक फिल्म बनाई थी बीच में आप लोग जानते होंगे, मीडिया जानती होगी वह हमारे शो में आया थे कपिल चर्मा शो पर प्रमोशन करने के लिए तो वह मुझे पहली बार बुबनेश्वरा लाए थे फिर उसके बाद में एटीवी के शो के लिए आया था कपिल और में हम दोनों आये थे और उसके बाद में अब आया हूँ तो पहली मेरी उडिया फिल्म है इसलिए मैं बड़ा एक्साइटेड हूँ यहां पर लोग बड़े अच्छे हैं, इमोशनल हैं, मुझे कल्चर बहुत पसंद है में थोड़ा पुजा पाथी हूँ तो यहां पर एक Tempels का वो बोलते हैं नहीं पहचानेंगे वहां पर पीपली गाउँ में वो जो पत्ते के उब़े उपर बनाते हैं तो मैं उनके घर भी गया उन सबसे मिला भी और मैंने मास्क पेना था पैना तो मुझे लगा मुझे नहीं पह्चानेंगे, मुझे लगा यहां हो सकता है, मैं फो सकता है, हमारा show न देखते हूं, यहां को पिच्चर न देखी हूं, मैं गाओं मेंOME मैंने सिर्फ मास्क उतारा पानी पीने के लिए, वो सारे लोग आ गए बोलते अरे कृष्णा आया यहां पर मैंने बोला तुम आप सब मुझे जानते हो बोले हाँ हाँ ऐसा कैसे नहीं कापिल सर्मा सोब सेटरडे संडे रोद देखता है हम लोग मैंने बोला चलो यह तो बहुत अच्छी बात है तो मुझे बड़ी खुशी है मैं गाओं के सब लोगों से मिला मैंने उनसे चीजें खरीदी भी और मेरा एक शो आता है हिस्ट्री टीवी 18 पे ओम जी मेरा इंडिया और मैंने उनको फोन किया और मैंने बोला कि हमने अभी तक और इसा में शुटिंग नहीं किया है यहां के कल्चर को एक्स्प्लोर नहीं किया है यहां के जो टेंपल्स है डेफिनिटली दुनिया भर में फेमस है जगनाद जी सब जानते हैं देखते है लोग आते हैं लेकिन बाकी जो चीजे हैं यहां का जो हैंडी क्राफ्ट है यहां पर जो आर्ट बनाते हैं लोग उसको इतना नहीं बहार दिखाया गया है आइ थिंग तो ओ-एम जी में मैंने उनको फोन किया मैंने का कि हमें औरिसा आना चाहिए एट लिस्ट चार पांच ए आएंगे तो मैं ओ-एम जी के लिए आउंगा तो आप पूरी मीडिया वेलकम हैं आप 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 झाल झाल